अगर आप एक नई कार लेने की सोच रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, ये कार आपके लिए एक बहतरीन आप्शन सावित होने वाली है, क्या आप जाना चाहेंगे कि इस नई फेसलिफ्ट में कौन-कौन से एडवांस फीजर्स होंगे? हम बात करेंगे ऐसी कार की ज के बारे में बताने जा रहे हैं, जो एलेक्टरिक लवर्स के लिए एक शांदार आप्शन सावित हो सकती है, इसके लग्यूरिस इंटीर, रोटेबल टच स्क्रीन, डूल जोन क्लाइमिट कंट्रोल और एडवांस फीजर्स को भी जानेंगे, साथ ही देखेंगे कि आपको ये वीडियो पसंद आए, तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल आए आटो प्रो को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों सबसे पहले शुरू करते हैं बैटरी पैक और पावर ट्रेन से, बीवाइडी एटो 3 फेसलिफ्ट में वही 60.48 KWH के साथ, फ्रेंट एक्सल पर माउंटेड मोटर होगी, जो कार को पावर देगी, अब सवाल उठता है कि, चार्जिंग टाइम और रेंज क्या होगी, बीवाइडी एटो 3 फेसलिफ्ट एक बार में चार्ज करने पर लगबग 521 किलो मिटर की ड्राइविंग रेंज देगी, अगर आप 80 किलो वाट फास चार्जर का यूज करते हैं, तो आप इस कार को सिर्फ 0 से 80 परसेंट तक चार्ज जरस्ट इन 50 मिनिट्स में कर सकते हैं, इजन्ट इट अमेजिंग, अब बात करते हैं इसके वेरियंट्स के बारे में, बीवाइडी एटो 3 फेसलिफ्ट दो वे पर्चुनिटी मिलेगी, ये बजट में थोड़ी हाई रहने वाली है, इंटिरियर की बात करें तो कैबिन में आपको लगबग 12.8 इंचेस का रूटेबल टच स्क्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टम मिलेगा, जो वायरलेस स्मार्टफोन किनेक्टिविटी के साथ आएगा, इसके अलावा इसमें 5 इंच का डिजिटल इंस्ट्रुमेंटर क्लस्टर, 6 वे पावर ड्राइवर सीट, 8 स्पिकर साउंड सिस्टम, वायरलेस फोन चार्जर, आटोमेटिक एसी, पैनरॉमिक संरूफ और कीलेस एंट्री जैसे फीचर्स भी मिल सकते हैं, अब बात करते हैं एकस्टिरियर फीचर्स की, इस अपडेटिड मॉडल में एक न्यू कॉस्मिक ब्लैक कलर मिलेगा, साथ ही 18 इंचिस के रीडिजाइन अलॉइ वील, ब्लैक आउट एलिमेंट विंडो लाइन और डी पिलर पर और टेल गेट पर नया बिल्ट यॉर ड्रीम लोगों भी मिल सक कार होगी, इस कार में अल्मोस्ट 6-7 एर बैग हो सकते हैं, जिसमें फ्रेंट डूल एर बैग, फ्रेंट साइट बैग, फ्रेंट सीट साइड एर बैग, साइट कर्टेन एर बैग, ड्राइवर साइड में फार साइड एर बैग और लोड लिमिट प्रिटेंशनल सीट बैट शामिल है, साथ ही इसमें 360 degrees surrounded camera, electronic stability program, hill descent control, prior pressure monitoring system और ISO fix child seat anchorage भीम होंगे, इडास features में forward collision warning, lane keep assist, blind spot detection, auto emergency brakes और adaptive cruise control भी इस कार में मौजूद हो सकते हैं, हलांकि अभी तक इस कार की कोई crash test safety rating नहीं आई है, लेकिन इन features के साथ ये कार safety के मामले में काफी मजबूत साबिद हो सकती है, अब बात करते हैं launch date और price के बारे में, BYD 803 facelift के Indian market में end of 2024 तक आने की उमीद है, price की बात करें तो BYD 803 facelift की price रुपीज 34 lakh से 35 lakh के बीच हो सकती है, जो variants पर depend करेगी, it is likely कि ये एक lower specs variant में भी available होगी जिसमें थोड़ी कम range हो सकती है, दोस्तों आखिर में जानते हैं इसके competitors के बारे में, BYD 803 facelift के आने के बाद ये Hyundai Kona Electric और MG ZS EV जैसे electric crossover cars के साथ competition करेगी, इन दोनों cars के साथ मुकाबला करते हुए, BYD 803 facelift अपने features, range और design के कारण market में अपनी जगा बना सकती है, तो दोस्तों ये थी 2024 BYD 803 facelift की पूरी information, अगर आप एक नई electric car लेने की सोच रहे हैं, तो ये कार आपके लिए एक बहतरी option हो सकती है, इसकी शांदार battery life, advanced feature और premium design के साथ, ये कार definitely ही Indian market में एक बड़ा प्रभाव डालने वाली है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक करे, हमारे चैनल iAutoPro को सब्सक्राइब करना ना भूले, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद,